हेलो गाइज वेलकम टू अनदर वीडियो अप स्टॉक मार्केट फ्रेंट्स एरिस लाइफ साइंस की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फिनांसल रिजल्ट पेस हो चुका स्टैंडल उन रिजल्स आउट हो चुका है आज के इस वीडियो में अलसेच करेंगे चलिए फिनांसल को कवर करेंगे औरव की बात करें तो स्ट PVC इंक्रेज कोंगे बात में इंक्रेज किया एक्स्पेंश च किया है उप्रेटिंग पॉप्नंसल रिग्ष्ट्र औ' को और December 22 quarter में 318.9 क्रोड का expense हुआ था जो किade Muito new to me Alexaentes as operating profit 115.8 क्रोड का पिछले quarter में 126 क्रोड का 보여ब 22 quarter में 106.5 प्रोड को उपरेइडिंच अब這種 यह doing I did Azul Net profit 100.4 क्रोड का पिछले quarter में 122 क्रोड का December 22 quarter में 100 क्रोड का पॉफीट quarter में leaders for me and EPS 7.54 रुपेस का quarter on quarter में down है year on year में increase किया है तो guys company का जो result अगर देखा जाए तो consolidated में average है क्योंकि quarter on quarter की income profit में down है but year on year में increase किया है अगर हमें standalone cover करें income में 327.8 करोड का इसलिए quarter में 416.6 करोड का December 22 quarter में 335 करोड का income है जो कि quarter on quarter में down है year on year में down देखने को मिला है income down होती नजर आ रही है year on year quarter on quarter दोनों में but expenses हुआ 293 करोड का पिछले quarter में 296.7 करोड का और December 22 quarter में 225 करोड का expense हुआ quarter on quarter में year on year में expenses भी decrease है लेकिन year on year में बहुत ज्यादे expenses के वन पॉफिट भी बहुत ज्यादा फॉल वह कि income अल्रेड़ी डाउन था अपरेटिंग पॉफिट है 34.6 करोड का पिछले quarter में 119.9 करोड का और December 22 quarter में 110 करोड का operating profit है quarter on quarter year on year दोनों में fall देखने को मिला है नेट पॉफिट 31.6 करोड का पिछले quarter में 117.8 करोड का और December 22 quarter में 99 करोड का profit है quarter on quarter year on year दोनों में fall देखने को मिल रही है EPS 2.33 रुपिच का quarter on quarter year on year दोनों में fall होती में नज़र आ रही है तो गैस company का result अगर देखा जाए न तो average देखे कंपनी का consolidated में quarter on quarter की income profit में down है but year on year में increase किया but stand-alone में income profit दोनों में down है quarter on quarter year on year दोनों की profit income में down हुआ है इसलिए company average result पेश कहा है तो हम लोग वीडियो कहीं प्रेंट करते हैं अगर कोई doubt है comment box में पूछे मिलते है